नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शुबी को बता दे कि या फिर आपके घर परिवार के पीछे लग गई है या चुडेल जिया दोसों आप शुबी को बता दे कि शुमे रहते हो जाएं शावधान वरना ये आपके घर को भी बरबाद करशकता है ये दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि आने वाले शुबे में अब इनका खेल खत्म होने वाले हैं तो दोस्तों आज को यह विडियो आप शुबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून और बहुत ज़्यादा भागी शाली रहने वाली है तो दोस्तों आप इने बिल्कुल भी मिशना करें और सुरूस लेकर अंत तक जरूर देखिएगा यह दोस्तों आप शुबी को बता दे कि व्यक्ति जब अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं लोगों से अलग करने लगते हैं जब आप अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं तो दोस्तों लोग आपसे कही न कही जरूर जलते हैं और इतनी हद तक जलते हैं इतने हद तक आपको नीचे गिराने का प्रयाश करते हैं कि कहने शक्ते और दोसों उसके बाद वो लोग जब कुछ कर नहीं पाते तो तांत्रिक बिद्याओं का इस्तुमाल करते हैं पिछले कई दिनों शे आपने देखा है कि आपके कारी बनते बनते बिगड़ रहे हैं, जिन कारीों में आपको मन लगता था, उन कारीों में भी आपको मन लही नगने लगा है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप अंत तक दिखिएगा, कि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि केशे आप इनकी पहचान कर सकते हैं, शाते केशे आप इनसे बच सकते हैं, इनको पने जिन काल से केशे बाहर निकाल सकते हैं, शबी महत्पुन जानकानिया इस वीडियो में हैं, तो दोस्तों वीडियो को सुरू माकाली का जरू लिखेगा तो यह दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको बता दे कि आप इसकी पहचान किश्य करेंगे कि आपके उपर कोई चुड़े लगी है या पिर कोई एशा तंत्र क्रियाएं किये हैं जिनके करणा आपका जीवन बिल्कूली धौस्त होन सोच नहीं पाता इसलिए वहाँ शही कारि नहीं करते हैं जेदोस्तों और उनका मन बहुत परझान हो जाता है उन्हें लगने लगता है कि अब हम कोई भी कार करने शक्ते हैं यहा कार हमारे मस्तिक्त से बाहर है कि उनकी जुनकाल में किसी और का ही तो दोसं कभी भी किसी के साथ रहना वा पसंद नहीं करते हैं। हमेशा उन्हें नींद आने लगती है, खाने पर अध्यान नहीं देते हैं, तो दोस्तों एशे में आप शबी को जो घर के बुढ़े पुझरों के हैं, जो बड़ो आदमें हैं, उन्हें यह बात शमय ना चाहिए, कि उनके परिवार के पीछे किसी का शाया तो जरूर है, आपके शदिश के उपर तो कोई शमश्या ही नहीं है, रिपोर्ट तो बिल्कुल ही अच्छे आने लगते हैं, तो दोस्तों इन्हें भी आपको चूप नहीं रहना है, आपको समझना है कि किसी का शाया आपके घर परिवार पर है, तभी तो परिवार में इतनी किल्लत सी हो ब्हायों दोस्के लेना और hasa उताट आधाती है सिंग्ण गिशने वाला व्यक्ति भी आपके सोल इताधने रहते यह दोस्कों तो एशय में बहुत तक यदा हो जाए तो थोह भू सोभ सत potato Prakसने के आपके उपर एशय किरयाएं कर सकते हैं जो ऐसे तांत्री कि बिद्धाइं करते हैं भू चोड़ देते हैं यह कहें तो किसी पीछे लगा देते हैं तो यह बात आपको गौर्ड करना चाहिए कि कौन सा व्यक्ति आपके शाहत है जो अक्षर व्यक्ति के पीछे वही लोग कुछ कारे करते हैं जो कि उनके आजपास हैं जो कुछ उनके शंपर्क में हैं तो दोस्व आखिर आपने जुनकाल में कौन किस- बहुत जलते थे लेकर दोस्व आज के दौर में भगवान के शिर्बाश या आप शिविक जिनकाल में बहुत शारी चीजें हैं जिनकी आपको जरूत है जो और इनी सब चीज को देखकर लोग आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं जो पिछले समय में जब आपके पास कुछ अभी नई था तो दोस्वों लोग कितना आपसे जलते थे और नीचे गिराने का प्रयाश करते थे लेकिन आज तो आपके पास बहुत कुछ है तो दोस्वों आज लोग के खाने केसे पज़ेंगे दोस्वों इन बातों को आपको ध्यान में रखना है कि कौन से लोग आप स आपको दिरे दिरे बरवात कर रही है और आप शबी गटाएं को भी देख रहे हें तो समय रहते आप इंसे कैसे समलें कौन-कौन सिद्वाइक करें तो आय दोस्तों झालती हैं तो दोस्तों उन्श के आप दूर रहने किया पर्याश करें यह से ही व्यक्ति हैं अगर आप उनकी जुनकाल पर और शमय रहेंगे तो दोस्तों आपकी शबलता उन्हें देखी नहीं जाएंगी और शमय शमय पर वह आपसे जलते रहेंगे आज उसने यह किया है तो दोस्तों कल कुछ और भी कर सकते हैं उनका अगला कदम और भी खतरनाग हो शकता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने बचाव के लिए अपने जुनकाल में इन शबी बातों का ध्यान देना होगा जैदोस्तों हम आप शबी को प्रभू हमसे यह गलती हुई है आयंदा हमसे यह गलती नहीं होगी शबी गलतियों को आपको इश्वार की शामने मानने हैं और छमा प्रातना करना है दोस्तों इसको प्रांथ आपको इश्वार से भी मांगना है कि अब हमारे जुनकाल से श्वी परिशानिया दूर कर दें हम अपने जुनकाल में जो भी चाहते हैं वह हमें दिला दें पर शर्ते हम आब आपके ही राष्टी पर चलेंगे दोस्तों ऐसी प्रात्ना आप शुबह शाम अपने जुनकाल पी करें और शादी दोस्तों आपको बता दें कि दुश्मन के कारक हर्मान जी माने जाते हैं तो दोस्तों हर्मान जी के भी मंद और शंकट से आपको बचाएंगे शंकट मोचन हनुमान जा दोसों इसको प्राहंद दोस्वा आपको बिता दे कि अगर आपके घर में आपके परिवार में किशी के उपर बुरी जर्णा जादा हो गई है तो दोस्वा उनके हाथ में काले धागे जरूर बांदे क्यों काला ध अगर आप दुशमन से पचना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आएंद आपके जुनकाल में ऐसे सत्रू आई ही उनी, ऐसे सत्रू पेदा ही नहीं ना हो तो आपको भगवान शुन्देप के चरणों में जाना होगा, भगवान शुन्देप को पूजा पाठ करना होगा, यह आपको तिल सरहाने होंगे में होनेभाई पपर दोस्ति पायंगे कि दोस्तों अपने जुनकाल में आप कितना भी धन अजित करें कितने भी आप शुकों को प्राप्त कर लें लेकि दोस्तों कभी भी अपनों के शामने उन्हें जाहिर ना करें तो यही लोग होते हैं जो आपके साथ तो अच्छे रहते हैं लेकि दोस्तों पेचे पेचे चलत सê चलते शाम ehinar Bay 30 we doshow लिए दुश्मनी मोल現री लगते हैं तो दोसों इसे में आप परिया बातों का दियान रखें जाथ हिसाथ अपने कारें को बखान न करें but तो कार सी अब करते हैं तो कार पर शुकतिक को प्रत्let बिल्कुम्त isn't कं़ारी कर रहें आज स्टय भूली पन को चुड़ना हो ऑपकी राष्या छोपन के प्रूंए- भूले पन के शिकार से अपने भोलेपन की वज़े से ही दुस्मनों का शिकार हो जाते हैं और दुस्मन जलते जलते आपके उपर तांतर क्रियाएं भी करती हैं भूत पिछोड़ने लगते हैं तो दोस्तों कभी भी अपने कारें को उतना बखान ना करें जितना आप करते हैं जिए दोस्तों आज से अपने जुनकाल में आप इन शबी बातों का ध्यान रखें दोस्तों यह आपके लिए बहुत ज़्यादा लापकारी होंगे और इन दोस्तों इनसे आप अपने जुनका कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद